पाकिस्तान के क्रिकेट में आया भुचाल लड़की के खातीर खिलाडी छोड़ रहे देश नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों आज हम इस वीडियो में पूरा खुरासा करेंगे कि पाकिस्तानी खिलाडी सन्यास क्यों ले रहे हैं लेकिन उससे पहले अगर आप भी मैंदर सिंग ध्वनी को एक महान खिलाडी मानते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तों पाकिस्तान क्रिकेट में उस समय बुचाल आ गया जब 27 साल के तेज गेनबाज मुहमद आमिर ने अचानक टेश्ट क्रिकेट से सन्यास ले लिया और ये बाद किसी भी खिलाडी के गले नहीं उतर रही है दोस्तों आपको बता दे मुहमद आमिर पाकिस्तान के प्रमुग गेनबाज है और मुहमद आमिर के सन्यास लेने से पाकिस्तान काफी खल रहा है लेकिन अब सवाल ये उठता है कि 27 साल के उम्र में ही उन्होंने सन्यास क्यों ले लिया तो आपको बता दे वे वर्ल्ड कप से परसान थे और भारस से हार के बाद खिलाडियों में काफी लड़ाई हुई थी इसलिए वे अब पाकिस्तान में क्रिकेट खिलना ही नहीं चाहते हैं वे पाकिस्तान छोड़कर इंगलेंड की तरफ से खिलना चाहते हैं इसलिए उन्होंने ब्रिटेन की नागरिक्ता के लिए आवेदन दिया है मेडिया रिपोर्ट्स के मताबिक आमीर ब्रिटेन में मकान भी खरीदने वाले हैं ताकि इस्थाई रूप से वही रह सके दोस्तों आपको बता दे आमीर ने 2016 में ब्रिटिस नागरिक नर्गिस मलिक से साधी की थी इसलिए आमीर ने स्पाउस विजा यानि पतनी की नागरिकता के अधार पर मिलने वाला विजा के लिए आवेदन किया है और साथ ही मुहम्मद आमीर लंदर में अपनी लिए घर भी तलास कर रहे हैं जहां वे अपने आगे के जिंदगी पिता सके और अपनी पतनी के साथ रह सके दोस्तों मुहम्मद आमीर का टेश्ट क्रिकेट से सन्यास लेने से सोयब अक्तर काफी भड़क गए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर नहीं है इससे भी बुरी खबर यह है कि आमीर के बाद हसन अली, जुनेद खान और वहब रियाज भी सन्यास ले सकते हैं और दोस्तों, पाकिस्तान के सलामी बल्लेबाज इमामूल हग भी 6-7 लड़कियों के साथ संबंदों के कानार मिवादों में फसे हैं आपको बता दे सोसल मेडिया पर इमाउल हक का लड़कियों के साथ वाटसेट लिख हो गया है जिससे पाकिस्तान क्रिकेट की काफी क्रिकरी हो रही है